ओम गण श्री महागणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, सनातन धर्म में हर दिन किसी न किसी देवी देवता को समर्पित होता है। शुक्रवार का दिन धन की देवी माँ लक्ष्मी को समर्पित होता है। शुक्रवार के दिन जो भक्त माँ लक्ष्मी की पूजा करते हैं, उन्हें संसार के सभी सुखों की प्राप्ति होती है। शास्त्रों में लक्ष्मी माँ को धन की देवी माना गया है। मान्यता है कि शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी की पूजा आराधना करने से माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद बना रहता है। लेकिन इस दिन कुछ चीजों को करने की मनाही बताई गई है। माना जाता है कि कुछ कार्य ऐसे होते हैं जिन्हें अगर शुक्रवार के दिन किया जाए तो इससे माँ लक्ष्मी रुष्ट हो जाती हैं और घर में गरीबी और दरिद्रता का वास हो जाता है। इसलिए शुक्रवार के दिन इन कार्यों को भूलकर भी नहीं करना चाहिए। तो आइए दोस्तों, जानते हैं ऐसे कौन से कार्य हैं जिन्हें शुक्रवार के दिन भूलकर भी ना करें। शुक्रवार के दिन कभी किसी को धन ना दें और ना ही किसी से धन लें। मान्यता है शुक्रवार के दिन दिया गया धन वापस लौटकर नहीं आता और इस दिन किसी से कर्ज लेने से भी माँ लक्ष्मी नाराज हो जाते हैं और उस व्यक्ति से भी संबंध खराब हो जाते हैं और धन की हानि होती है। इसलिए शुक्रवार के दिन धन का लेन देन करने से बचना चाहिए, यानी कि ना तो किसी को उधार दें और ना ही उधार लें। वैसे तो आपको कभी किसी का अपमान नहीं करना चाहिए, लेकिन शुक्रवार के दिन इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए। इस दिन भूलकर भी महिलाओं, कन्याओं और किन्नरों का अपमान नहीं करना चाहिए। उनके बारे में अपशब्द नहीं बोलने चाहिए। महिलाओं में माँ लक्ष्मी का वास होता है और उनके अपमान करने से माँ लक्ष्मी भी नाराज हो जाती हैं। शुक्रवार के दिन अगर आप व्रत पूजन भी नहीं करते तो तामसिक भोजन खास तौर पर मांसाहार और मदिरा के सेवन से परहेज करना चाहिए। इस दिन पूर्ण सात्विक भोजन करना चाहिए। अगर संभव हो सके तो इसे अपनी आदत बना लें। माना जाता है शुक्रवार के दिन मांस मदिरा का सेवन करने से माँ लक्ष्मी नाराज हो जाते हैं और घर में गरीबी आती है। शुक्रवार के दिन भूलकर भी चीनी किसी को नहीं देनी चाहिए, क्योंकि ज्योतिष में चीनी का संबंध शुक्र और चंद्र दोनों से होता है। इसलिए शुक्रवार के दिन चीनी देने से आपका शुक्र कमजोर होता है और शुक्र भौतिक सुखों का स्वामी है। शुक्र के नाराज होने से भौतिक सुख सुविधाओं में कमी आती है और आर्थिक स्थिति भी खराब होती है। शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी के साथ भगवान नारायण की भी पूजा करनी चाहिए।
माँ लक्ष्मी के साथ नारायण की पूजा करने से देवी देवता प्रसन्न होते हैं और दोनों का आशीर्वाद बना रहता है। अगर संभव हो सके तो सुबह या शाम किसी भी एक समय मीठा घर में जरूर बनाएं और सबसे पहले आप इस मीठे का माँ लक्ष्मी को भोग लगाएं और फिर अपने घर की बड़ी महिला या फिर कन्या को इस मीठे को प्रसाद के रूप में दें। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। शुक्रवार के दिन किसी से अपशब्द ना बोलें। ऐसा करने से माता लक्ष्मी आपसे अप्रसन्न हो जाती हैं और फिर आपके साथ धन संबंधी समस्याएं शुरू हो जाती हैं। घर में अपव्यय बढ़ जाता है, लोग बीमार रहने लगते हैं, व्यापार धंधे में नुकसान होने लगता है। साफ सुथरे किचन में माँ लक्ष्मी का वास होता है। इससे घर में वैभव और सुख शांति का प्रवाह निरंतर होता रहता है। भूलकर भी रात के समय किचन में गंदे बर्तन नहीं छोड़ने चाहिए। इससे माँ लक्ष्मी रूठ जाती हैं और घर में अशांति फैल जाती है। साथ ही स्वास्थ्य के खराब होने की भी आशंका बनी रहती है। वैसे तो रोजाना ही रसोई घर को साफ करके रखें, लेकिन अगर रोज रात को बर्तन नहीं मांज सकते तो कम से कम शुक्रवार के दिन आप अपनी रसोई को बिल्कुल साफ करके सोएं और भूल कर भी इस दिन लड़ाई झगड़े ना करें। माना जाता है जिस जगह गंदगी और अशांति का माहौल रहता है वहां माँ लक्ष्मी का वास नहीं होता और जहां माँ लक्ष्मी का वास नहीं होता वहां गरीबी और दरिद्रता का वास होता है। शुक्रवार के दिन किसी से कोई वस्तु मुफ्त में भी ना लें। माना जाता है शुक्रवार को मुफ्त में ली गई वस्तु से कर्जा चढ़ता है। दोस्तों, माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए शुक्रवार के दिन इन सभी बातों का विशेष ध्यान रखें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। Please like, share and subscribe. Thanks for watching. Radhe Radhe.